सादर नमन। तेलंगाना राज्य हैदराबाद स्थित जगड़ूसा दानेश्वरी श्रीमती नीलाबेन नलिन भाई खारा, गुरुप्रेमी सेवाभावी श्रीमती गीताबेन उदय भाई डोसी, अनन्य गुरुभक्त श्रीमती रत्नाबेन चंद्रेश भाई मेहता, सेवानिष्ठ धर्म प्रेमी श्रीमती लीनाबेन परेश भाई दोषी की ओर से आज का संदेश। आज के संदेश की शुरुआत एक सुंदर कथा से करता हूँ। फिलीपाइंस में किड़पावन नगर में एक बंगले का मालिक अपनी पत्नी के साथ खरीदी करने के लिए बाजार में गए। उसी समय उसकी डेढ़ साल की पुत्री को नींद में खलेल न हो, इसलिए उसको साथ में नहीं लिया। बंगले पे ही रखकर मन में ऐसा सोचा, खरीदी तुरंत ही करके वापस आ जाना। शॉपिंग करके वापिस आंगन में आते ही एक दृश्य देखते ही दोनों पति पत्नी स्तब्ध हतप्रभ हो गए। बंगले के आंगन में मोक्षी और माइली नामक अपने दो पालतू कुत्ते मृतावस्था में सोए हुए देखा। थोड़े ही दूर एक कोबरा सांप भी मरा हुआ पड़ा था और आसपास में लहू के छांटे बूंदे दिख रहे थे। मालिक दोनों श्वान के पास जाते देखा तो एक कुत्ते का श्वास चल रहा था। तुरंत ही उसको पानी पिलाया। पानी पीते ही कुत्ता खड़ा हो गया, किंतु अफसोस वह कुत्ता अंध हो गया था। उसकी दोनों आंखों का तेज चला गया था। दूसरे कुत्ते को देखा तो वो मर गया था। दूसरी ओर कोबरा सांप लहू से लथपथ पड़ा था। दूर से देखते पहले तो भय की कंपन छूटी, किंतु निश्चेष्ट होने से पास में जाकर देखा तो स्पष्ट मालूम हुआ कि वो मर गया है।
ऐसा कैसे हुआ होगा, किसी ने किया होगा, इतने टाइम में ऐसा कैसे हुआ? ऐसे सवाल मन में मन में रटते थे। तभी ही मन में से जवाब मिला। हाँ, जवाब में मैंने सोचा, अरे सही बात है, बंगले के आंगन में ही सीसीटीवी कैमरे की व्यवस्था है ही, उसमें सब कुछ देखने मिलेगा, चल देख लूं, सब ख्याल आ जाएगा। कैसे कोबरा सांप आया, क्या हुआ और कैसे एक कुत्ते और कोबरा सांप का मरण हुआ। मालिक ने डीवीआर का रिकॉर्डिंग देखा, उसमें दो मिनट का वीडियो रिकॉर्डिंग देख सुन के चकित हो गया। सीसीटीवी में देखा, बंगले के आंगन में जहरी कोबरा सांप धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। मोक्षी और माइली दोनों कुत्ते दौड़ते दौड़ते उसके पास आते हैं। दरवाजे में से उसने देखा, अंदर देखा तो मालिक की पुत्री, डेढ़ साल की पुत्री जमीन पर, जमीन पे, जमीन के नीचे सोई है। कोबरा सांप झड़प से आगे बढ़ रहा है। मोक्षी स्वान ने उस पर प्रहार किया तो वो सांप थोड़ा पीछे मुड़ा, किंतु फिर से झड़प से आगे कोबरा सांप बढ़ने लगा और द्वार तक पहुंच गया। बाद में माइली स्वान ने सांप को पूंछ से पकड़ के पीछे खींचा तो फिर घर में घुसने का सांप ने प्रयास किया, किंतु दोनों दोगी कुत्ता मानो संकल्पबद्ध न हो, इस तरह बार बार कुत्तों ने सांप पर हमला किया। आमने सामने जंग खेलने लगे। कोबरा सांप ने बहुत बार दोनों कुत्ते को जोर जोर से फुदका कर डंक मारा, मुंह में से जहर की पिचकारी छोड़ी, किंतु दोनों कुत्तों ने थोड़ी सी भी मचक नहीं दी। आखिर में एक और सांप ने अंतिम श्वास लिया तो जहरी दंश के वजह से श्याम वर्णीय माइली ने भी अपना प्राण छोड़ा और आंखों में जहर जाने से मोक्षी अंध हो गया। अपनी जान को न्यौछावर करके दोनों स्वान ने अपनी मालिक की पुत्री को बचा ली। संपूर्ण वीडियो देखने के बाद बंगले का मालिक जेमी सेलिस रोने जैसा हो गया। वो ही दो मिनट का वीडियो फिर से देखा, तभी उसकी आंखें अश्रु से भीग गई और अश्रु शायद ऐसा कहने लगे कि आज विश्व में वफादारी प्राय कम दिखाई दे रही है, तभी यह घटना मानव जात को मूक प्रेरणा दे रही है। ऐसी ही विश्व में श्वान की, कुत्ते की, पशुओं की वफादारी की प्रशंसा की है। बस मालिक का अनाज खाया है, उसकी पुत्री की किसी भी हालत में सुरक्षा करनी, फिर कैसे ही अपनी जान कुर्बान करनी पड़े तो अपनी जान भी कुर्बान करने, करनी मंजूर है। पशु की जात वफादारी में इतनी जागरूक है तो मानव सृष्टि में बड़ा कहलाता है। जिसका अन्न खाओ उससे उस पर गद्दारी मत करो। एक कहावत है, जिस थाली में खाए उसमें छेद ना करे। वफादारी मानव को रखनी चाहिए। गवर्नमेंट कुदरती आपत्ति में जो जो मदद कर रही है वो मदद लेके सिर्फ राजी मत हो। जिसका एक दाना भी खाते हैं, एक दाना भी खाते हैं, उसकी हर हालत में वफादारी करनी चाहिए। हम भी अपने उपकारियों के प्रति उपकार करें, शायद उपकार न करे सके तो दो कार्य अचूक करना। एक, जिसने उपकार किया उस पर अपकार मत करो, और अन्य कोई अपकार करता हो तो अपनी भी कुछ फर्ज है, वो फर्ज दो कुत्ते की तरह अदा करनी चाहिए। अंत में पंक्तियों से बात पूरी करूं। दृष्टि बदल कर चलते जाना, दृष्टि बदल कर चलते जाना, सोच बदल कर मिलते जाना, सोच बदल कर मिलते जाना। इम्तिहान है यह प्रकाश का, इम्तिहान है यह प्रकाश का, हमें दी दिए सा जलते जाना, हमें दिए सा जलते जाना। मन के साकी द्वार खोल दो, मन के साकी द्वार खोल दो। इस धरती की यही रीत है, इस धरती की यही रीत है। अपने पन की मिट्टी हो तो, अपने पन की मिट्टी हो तो, कहाँ हार है कहाँ जीत है, कहाँ हार है कहाँ जीत है। पल पल में हमें संभलते जाना, पल पल में हमें संभलते जाना, दृष्टि बदल कर चलते जाना, सोच बदल कर मिलते जाना। बड़ी अजब देश चदरिया, बड़ी अजब देश चदरिया, बड़ा अजब है बड़ा अजब यह ताना बाना, बड़ा अजब यह ताना बाना। इस पर बड़ा नाज है हमको, इस पर बड़ा नाज है हमको। धागा धागा हमें बचाना, धागा धागा हमें बचाना। अंधकार को छलते जाना, अंधकार को छलते जाना, दृष्टि बदल कर चलते जाना, सोच बदल कर मिलते जाना। जुड़ना एक निर्णय होता है, जुड़ना एक निर्णय होता है, चाहे कितनी हो बाधाएं, चाहे कितनी हो बाधाएं। है कटु का, है कटुता के बहुत बहाने, है कटुता के बहुत बहाने, लेकिन चाहे है तो चाहे, लेकिन चाहे है तो चाहे, प्रेम रूप में ढलते जाना, प्रेम रूप में ढलते जाना, दृष्टि बदल कर चलते जाना, सोच बदल कर मिलते जाना, सोच बदल कर मिलते जाना। जय हो, अस्तु।